जोदपूर से मिल रही बड़े कबर का रूप करता है फेपर लीक मामलेक में फरार आरोपी पुलिस कॉंस्टेबल शेतना राम गिरफतार हुआ आई जी विकास कुमार ने जानकारी दी और कहा कि 50,000 का एदाम घोशित होने के बाद से फरार चल रहा था 2015 से पुलिस कॉंस्टेबल के रूप में सिवाय दे रहा था पुलिस की कारिश्याली और तक्नीकी बारिक्यों से वाकिव था लेकिन डेड़ महीने की मशुकत के बाद गंगा नगर में गिरफतार किया गया है पहले एदरबाद में होनी की सूच्टा पर पुलिस टीम ने मजदूर बनकर नज़र रखी उसकी बाद गंगा नगर पहुशे पर स्पेशल टीम ने विद्यारती बनाकर डाला डेरा स्पेशल टीम को देखकर चट पर से कूद गया था रूप पुलिस में रहने के कारंट जबी तरा की चुनौतियों से बाकिफ था लेकिन स्पेशल टीम ने गिरफतार कर सफलता पाई है एसोजी की टीम को आज सुपूर्ट किया गया है बड़ी जांकारी शातना राम को लेकर आपको दे रहे हैं जिसकी लंबे अर्से से तलास थी लेकिन पकड़ना असान नहीं था क्योंकि पुलिस के बीची भैरूपिया बन कर ये बैठा था लेकिन पुलिस ने भी बारीकता से समझ कर अभियान चलाया और कर अभिया बारीकता से समझ कर देता है